नमस्कार अंसुया गौधाम में आपका हर्दिक स्वागत करते हुए अभी जुनागट जिल्ले के अंसुया गौधाम मानावदर तालूपे में उपस्तित है तो उसके बारे में हमारे गौशाला के अंदर जो नए नंदी माराज दो लेके आए इसके बारे में मैं आपको थो तो आपने तो इसकी पेडिगरी जानी भी होगी पड़ में थोड़ा आपको बताऊंगा तो इसकी मदर बगली करके थी मतलब इनका जो लाइन था होस मिल्क में भी बहुत अच्छा था और इसका फादर जो जील डीबी के अंदर एक सांदार बुल रहा था हैरी करके को उनका बेटा है यह तो इसके बारे में मैं आपको और भी बता सकता हूँ अभी तो मैंने इसको शिवा की प्रवूती के लिए रखा है मतलब कि इसकी तो हम अभी तो केर करेंगे बाद में इसको चालू करेंगे अभी इसकी उम्र भी थोड़ी बहुत है, मतलब यह 8-10 साल की इसकी उम्र है, इनके बच्चे भी मिल्क में आए, मतलब यह प्रूवन बूल है, और आप मार्किट में देखे, तो इसके बच्चों में दूद भी अच्छा हुआ है, ब्यूटी भी अच्छी आई है, और एकद अच्छे मिल्क में बच्चे आये हैं इनके, अभी हमारे गवसाला में दो नंदी उपस्ती थे, एक नंदी बंसीधर और दूसरा नंदी में आपको अगले वीडियो में दिखाता हूँ, आपको यह नंदी माराज कैसा लगा, मुझे कॉमेंट में जरूर बताएगा, अभी अंचुया गवदाम में मेरा दूसरा नंदी माराज है, और इसको तो आप जानती होंगे, देखती ही पता चल गया होगा, यह भी बहुत बूल फेमस रहा है, और अभी तक फेमस भी है, तो इसका नाम है अंगत, यह भी हम केजी एसी संस्थान से लाए हुए है, और जो बं पान, इसकी प्राथमिक ज़रूरियात है, सब पुरुन करके इसको मैं सर्विस पे लूँगा, और सर्विस पे है भी है, पर मैं उसको थोड़ी केर करना चाहता हूँ, यह हंगत की पेडिगरी आप जानते होंगे, आपने भी यूट्यूब पे देखा होगा, तो यह डाइ की नाशुदागर की, तो यह उनकी अंगत की पेडिगरी है, तो आप इनको जान सकते होंगे, और यह एकदम स्वान्स्वभाव का भी है, और हम यहां इसकी एक्स्ट्रा केर कर रहे है, क्योंकि इसको हम पूरे सर्विस में लेंगे, और इसकी संतती हमारे गउधाम में ए गुविन्द, ए गोपार, ए गया निधान प्राण नात अनात शके, दीन दर दर रिगान ए गुविन्द, ए गोपार, ए गया निधान इसम्रा गाम पूरन है समरत अगाम पूरन मोहमा याता ए गुविन्द, ए गोपार, ए गया निधान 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 अनन्द कूप महा भयानक नानक पार उता दे दयानिदान ते गुपान वे दयानिदान